अब बनाते हैं और मैं अभी इंसे आपको मिल वाँगा ये है हमारे लाला विया जो के बीजा का आउट्टेट ये एक सॉल चाल आ रहे हैं तो लाला विया आप हमारे क्लाइन को ये बताएगी ये मशीन आपको चला चुब इतना टाइम हो गया है अब ये 15 साल पुरानी मशीन है आप देख सके कि 15 साल पहले मैंने इंको मशीन बना के दिया था और आज ये मेरी मशीन से सैटिस्वाइड है और इस तरीके से काम करें आप या इसने कितना टाइम लग जाता पूज़ा बनाने आप के लिजा बना रहे हैं जैसा कि आप तुन से साम में बनाईएगी और मैं आपको लाइब जिखाऊंगा सारा कुछ मेंटर बन चेर हुए फीजा त्यार होते हुए तो जोड़े रहे हैं आप वीडियो के साथ और शेयर जरूर कीजेगा ताकि हमारे जो रेलिवेंट क्लाइंट हैं और जो हमारे फेस्बुक के जरीए जो हमारे बिद्र जुड़े हुए हैं हमारे केटर स्वाई जुड़े हुए हैं उन सब ये वीडियो पहुचे और ओवन को हमारे बनाईए ओवन को पसंद तो आप लोग करते ही हैं और अगर किसी को कुछ अच्छा मिले कुछ जैस मिले तो प्लीज वेलकम तू हर्टि दि बिल्ली में हमारा बेज है आपका स्वागत है और मैं आपको इनका परेंट भी दिलाता हूं जालवी आपने ये त्यार कर रहे हैं ये देखिए अब ये एक पीजा बेस त्यार कर रहे हैं और अब आपको लाइब दिखाएंगे कि इसमें कितना टाइमिंग लगता है और इस तरीके दे पीजा त्यार किया जाता है कि इसको टॉपिंग हो रही है और ये इसके उपर देखिए चीज दाला जा रहा है मजरेला जिसे बोलते हैं और ये अब इन्होंने पोवन के अंदर पहुचा दिया है और टाइमिंग की अगर बात की जाएं तो अभी क्या टाइम हुआ है 8 बसका टाइम हुआ है 8 बसका टाइम बनट अब हम इसका टाइम डूरेशन चेक करेंगे मजीन की परफॉरमेंस के साथ तो जुड़े रहिएगा विडियों के साथ और आप देखके से हैं और 15 साल तो इन्होंने बहुत कम बना बताया है एक्सेरियन्स तो इनका इससे भी ज्यादा का है और इनका एक इस्टॉल जो है वो पंदानगर में भी लगा हुआ है और यह जिल्ली के ज्वला हेडी इलाके में इन्होंने अपना इस्टॉल लगा हैं फुर्श के पस्क्राइब को मारे क्लाइंट और जो हमंआरे कैस्स जो भी हैं फेस्टuca जरीये हमारे मित्र हैं और वो डिल्ली में रहते हैं और यह जीशिट करें पिजसा का टेस्ट लेने के लिए आप जॉला हेडी में आपका वेलकम है आप आईए और ये आपको टेस्ट कराएंगे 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 झाल झाल यह देखिए यह पीजा बनकर त्यार हो गया है और इसको और भी सुन्दर बनाया जा रहा है और टाइमिंग देखिए का क्या टाइमिंग हुआ है यह देखिए तीन मिनिट के अंदर